Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएँगे रेस्टोरेंट स्टाइल फूला फूला भटूरा। और फ्रेंड्स, आज की इस भटूरा रेसिपी में हम ना तो यीस्ट का प्रयोग करेंगे, ना ही सोडे का प्रयोग करेंगे और ना ही दही का प्रयोग करेंगे। इन सारी चीज़ों का प्रयोग नहीं करेंगे, लेकिन बहुत सिंपल तरीके से बिल्कुल मार्केट स्टाइल, बिल्कुल नई सीक्रेट्स के साथ हम भटूरा बनाएँगे और आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अब बिल्कुल देर ना करते हुए चलते हैं रेसिपी की तरफ। अब भटूरे के आटे का डो लगाने के लिए हमने यहाँ पे एक बर्तन ले लिया है और बर्तन लेने के बाद हम इसमें डाल देंगे Maida. ये दो कप Maida छना हुआ डाल देंगे इसमें और इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, यानी कि एक छोटा चम्मच नमक डाला है और एक छोटा चम्मच ही हम इसमें चीनी डाल देंगे। और अब इसमें डाल देंगे दूध। तो एक कप मिल्क हम इसमें डालेंगे और ये मिल्क फुल फैट मिल्क है और ना तो ठंडा है ना ही गर्म है, रूम टेम्परेचर के हिसाब से मिल्क है। और इसको हम इसमें पहले मैश करेंगे। पहले हम इसमें एक कप दूध डाल के इसको अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद में हम इसमें पानी डालेंगे, मतलब जितना गूँथने के लिए पानी की आवश्यकता होगी छींटे मार के हम उतना पानी डालेंगे। ये भटूरे का आटा हमको थोड़ा नरम लगाना है, इसलिए थोड़ा सा पानी का छींटा मार मार के हमको इसको गूँथना है। सब अच्छे तरीके से मिला लेंगे और इसको गूँथ लेंगे। सब मिल गया है और अच्छे से चिकना हो रहा है। अब हम इसे स्लैब पे निकाल लेते हैं। भटूरे के आटे को थोड़ा अच्छे से मसल के गूँथने के लिए हमने इसको स्लैब पे निकाल लिया है और स्लैब पे ही हम इसे मसल के गूँथेंगे। अब हम इस डो को थोड़ा सा ये देखिए चिकना कर लेंगे, उसके बाद पटक के गूँथेंगे। ये थोड़ा सा छः सात बार ऐसे पटक के गूँथने से इसका बहुत अच्छा सेट हो जाता है, मतलब सेटिंग बहुत अच्छी हो जाती है आटे की और बहुत ही बढ़िया भटूरा फूल के तैयार होता है। बहुत ही चिकना आटा बन के तैयार हुआ है। ठीक ऐसा ही डो हमें तैयार करना है। और अब इस डो को रखते हैं रेस्ट पे। तो 20 मिनट के रेस्ट के लिए हम इसको रखेंगे और रेस्ट पे रखने से पहले हम इसको थोड़ा सा और चिकना कर देते हैं। इसमें डालते हैं Oil. देखिएगा हमने Oil पहले नहीं डाला, अब हम इस टाइम Oil लगा रहे हैं। तो इसके डो में पूरी सभी तरफ Oil लगा के इसको एक बार और चिकना सा करके हम रख देते हैं इसी बाउल में और इसको हम एक पन्नी से कवर कर देते हैं। आप चाहें तो खाली प्लेट ढक के भी कवर कर सकते हैं। ऐसे करने से इसकी गैस बाहर नहीं जाएगी और अंदर ही अंदर सेट होके भटूरे की, भटूरे का डो बनके तैयार हो जाएगा। अब इसे रख देते हैं 20 मिनट के लिए रेस्ट पे।
A few moments later.
अब 20 मिनट के रेस्ट के बाद हम इस डो को देखेंगे तो ये डो थोड़ा सा फूल के और बड़ा सा हो गया है और अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए इसका साइज़ फूल के और भी बड़ा हो गया और ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। इसे फिर से स्लैब पे निकाल लेंगे और इसे थोड़ा सा और रोल करेंगे ऐसे करके।
देखिए आटा खींच रहा है, ऐसा ही आटा हमको चाहिए भटूरे के लिए। ये देखिए कितना ज़्यादा खींच रहा है, स्ट्रेचेबल हो गया है। ये देखिए जब ये आटा खींचेगा तभी भटूरा बनेगा मार्केट स्टाइल। अब हम इसे अंदर से ऐसे फोल्ड करके फिर इसकी गोलियाँ निकालेंगे, मतलब लोइयाँ निकालेंगे। ऐसे फोल्ड कर करके निकालते जाएंगे और सारी ही लोइयाँ एक साथ में काट के रख लेंगे। ये देखिए ऐसे फोल्ड किया और निकाला, फिर ऐसे फोल्ड किया और उसको फिर से ऐसे हाथ से दबा के फिर से इसको गोल गोल हमने निकाल लिया। सारी लोइयाँ को हमने निकाल लिया है। अब इनको एक बार और चिकना कर लेते हैं। सभी को चिकना करके रख लेते हैं और उसके बाद बेलते हैं भटूरा। ये देखिए सबको चिकना कर लिया और सबको हम रख देते हैं और इसके ऊपर से थोड़ा सा Oil भी लगा देंगे जिससे कि ये आपस में चिपके ना। और अब हम बेलना शुरू करते हैं। तो भटूरा बेलने के लिए हमको सूखे आटे की ज़रूरत नहीं है, हम ऐसे ही Oil में, Oil वैसे तो लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ऊपर से, इसको ऐसे ही बेल लेंगे। और अगर थोड़ी ज़रूरत पड़ती है, ये चिपकता है तो थोड़ा सा Oil लगा सकते हैं। Maida वैसे भी जब हम बेलते हैं तो पहले तो बढ़ जाता है, उसके बाद फिर से सिकुड़ जाता है बहुत जल्दी। तो इसको हम, कोई ज़रूरी नहीं है गोली बेले, जैसा बेल गया वैसे मैंने बेल के डाल दिया है इसको। और इसको हल्के से ऐसे चलाते जाएंगे और Oil को ऊपर से डालते जाएंगे। मैंने थोड़ा सा कम Oil लिया है, थोड़ी कंजूसी कर गई, आप थोड़ा सा और Oil लीजिएगा तो बहुत अच्छे से फूलेगा। और वैसे भी फूल गया है गुब्बारे की तरह एकदम। ऐसे ही सारे भटूरे हम डालते जाएंगे। फ्लेम हमने मीडियम हाई रखा हुआ है, फिर एकदम लो कर देंगे निकालने के बाद, फिर मीडियम हाई कर देंगे नया भटूरा डालने के बाद। ऐसे ही एक के बाद एक भटूरा डालते जाएंगे और भटूरे के ऊपर Oil डालते जाएंगे। Oil डालना ऊपर से बहुत ज़रूरी है और हल्का सा इसको दबाना भी ज़रूरी है। दबाएंगे तो ये बहुत अच्छे से फूलेगा। और वैसे भी स्ट्रेचेबल मतलब खींचेंगे भटूरा तो थोड़ा सा खींचेगा, बहुत ही बढ़िया रेस्टोरेंट स्टाइल भटूरा बन के तैयार होगा। एक बार इस रेसिपी से भटूरा ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर मिलेगा, स्वाद मिलेगा। अब हम और भी भटूरा बेल लेंगे और इससे डालते चले जाएंगे, सारे भटूरे निकाल के तैयार कर लेंगे। Oil में भटूरा पूरा डूबना चाहिए तो ऐसे ही हम डाल देंगे और छन्नी से थोड़ा सा दबा के फिर इसको पलट लेंगे। इसके बाद फिर से इसके ऊपर Oil डालेंगे। Oil डालने के बाद ये बहुत ही बढ़िया गुब्बारे की तरह फूल जाता है। और एक बार बना के ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसका स्वाद बहुत अच्छा है। जो हम दही से गूँथते हैं, यीस्ट डाल के बनाते हैं गद्देदार, उनसे बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लेवर मिलेगा इस भटूरे का। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और बताइएगा हमें कमेंट करके कि आपके भटूरे कैसे बने। मुझे तो भाई बहुत अच्छे लगे। तो फिर मिलते हैं next video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, बाय बाय।
Моя дикая Кассандра, игривая подра Затмевала разум, убивала музыканта. Тем не менее я рядом был и верил аллегориями
Maniac on the
Моя дикая Кассандра, игривая подра Затмевала разум, убивала музыканта. Тем не менее я рядом был и верил.